हेलो, हाई फ्रेंज, इस वीडियो में आपको नेक डिजाइन बनाना बताती हूँ किस तरीक से हमें नेक डिजाइन प्यार करना है कि मैंने फोल्ड कर लिया है साथ देए दोु दो दो्टिजी कि दो दो करता है चार्चे लेंगे, डेट, सोरी, आधा इंच, स्कोर से से शेप देखे थोड़ा-थोड़ा, और इसकी कटिंग करें, कट कर लिया है, मैंने, अब नेफ बेजाइन तियार करें हैं, अब हम इसे नेख के लिए, नेख के लिए तिकाते हैं, कि अप्रेश करिंगे कि अप्रेश नियुंग करेंगे घंपोर कर दोफे दोगी कुझे जिए अब यहां से इसको ऐसे बोड़ाई में लेके इकटिंग करेंगे यह कट कर लिया है मैंने यहां से इसको फोल्ड करेंगी यहां इसकी सिलाई करेंगे पूरे ही शिलाई करने के बाद हम इसके उपर रखेंगे नैक के उपर इस तरीके से इसके उपर रखेंगे हम यहां से इसकी सिलाई करेंगे इस तरीके से यहां से सिलाई करेंगे हम चिलाई करने के बाद यह तो हमारा फोल्ड किया हुआ सिलाई करेंगे यहां फोल्ड करके चिलाई करेंगे तो फ्रेंड्स मैंने सिलाई करके रख लिया है, नेक को अब इसकी थोड़ी-थोड़ी कटिंग करेंगे हम, ताकि ये धागा खिंचे ना, इसको फोल्ड करेंगे, एक बार पैलेस की कटिंग करने से इस तरी की जित्मी सोगे, ताकि हम इसको अंदर के और फोल्ड करेंगे, तो आसानी से हो जाएगा, इसमें सले निये आएगा, ये मैंने कट करके रख लिया है, इस तरीके से कटिंग करने हमेज़ी, और किस तरीके से सिलाई करने हैं थे तो, ऐसे फोल्ड करो, ऐसे, यहां हमें इसको सीलना है, पूरे को, तो फ्रेंट्स मैंने शिलके त्यार कर लिया है, अब हमें नेक डिजाइन बनाना है, डोरियों से, पाइपिन निकाल के हमें नेक डिजाइन त्यार करना है, तो फ्रेंट्स किस तरीके से हमें नेक डिजाइन त्यार करना है, तो हम शरू करते हैं, चलो, यह मैंने कत्रन लिया है, सलवार का, यह मैचिंग है, यहां हम इसकी शिलाई करेंगे, इस तरीके से यहां से शिलाई करेंगे, पाइप इन ट्यार करेंगे हम, तो friends मैंने शिलाई करके भी रख लिया है ये रा ये मैंने शिलाई करके रख दिया है अब इसको फोल्ड करेंगे किस तरीके से फोल्ड करना है देखो सुई की साइता से अब इसको सिधा करेंगे पहले ये उल्टा था भी ये सिधा हो गया इस तरीके से हमें काफी सारी पाइपिने त्यार करनी है अपने नेक डिजाइन के लिए तो friends मैंने ये काफी सारी डोरी या पाइपिन त्यार कर लिए है अपना नेक डिजाइन त्यार करने के लिए हमें किस तरीके से अपने नेक डिजाइन को त्यार करना है इस तरीके से रखो, बैक साइड का नेक डिजाइन त्यार कर दियूँ मैं, इस तरीके से रखो, यहां ऐसे ही हमें रखके इनको सीलना है सिलाई से, इस तरीके से रखते जाओ, यहां से हमें इसकी सिलाई करनी है, तो फ्रेंड्स, मैंने शिलाई करके भी त्यार कर लिया है, इस तरीके से हमें पाइपिन निकालके अपनी नेक डिजाइन के लिए सील दिया है मैंने, तो ये कितना अच्छा लग रहा है देखो, कितना फूबसूरत लग रहा है ये अब हम इसके अंदर से डोरी एक और डोरी हमें पाइपन त्यार करनी है डोरी भोलो या पाइपन भोलो चलो हम पाइपन बिलकुल बारिक होते हैं यहां हम इसे डोरी बोलते हैं हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे, यहाँ से इसकी पूरी की सिलाई करेंगे, इसतरीके से सिलाई करेंगे, इसकी यह देखो friends मैंने इसिलाई करके भी रख लिया इसको, अब इसको सिधा करेंगे ये पहले उल्टा था अब इसको सिधा करेंगे सुई की साइता से इस तरीके से यहां से लगा के और एक नोट लगा के हम इसको राम से निकाल सकते हैं ऐसे ही हम छोटी छोटी पाइपन भी त्यार कर सकते हैं बिल्कुल बारिक बारिक इस तरीके से दीरे दीरे निकल जाएगी यह अब हम इसको सिदा करेंगे बिल्कुल अराम राम से खीश के यह हमारी डोरी बन के त्यार हो गई है अब हम नेक के अंदर किस त्रीके से हमें इसको डालना है ऐसे नेक डिजाइन को रखो इसमें दीरे दीरे बहुत अच्छा लगेगा यह डिजाइन बनाने में भी ज़्यादा कठीन नहीं है ज्यादा टाइम नहीं लगता इसमें और यह डाला हुआ बहुत अच्छा लगता है नेक डिजाइन यह हमारा नेक डिजाइन बनके त्यार हो गया है देखो कितना अच्छा लग रहा है कितना खूबसूरत आए तो फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पे बने रहे हैं आपको हर प्रकार के वीडियो मिलेंगे इस चैनल पे आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप मेरे को कमेंट करके बताना तो आपको ऐसे वीडियो और देखो